Hello and welcome to Sports Fact, मैं हूं आपके साथ अभिषेक भारद्वाज। आईपीएल 2022 का आगाज जो है वो 26 मार्च से शुरू होने वाला है। इस बीच 9 टीमों ने अपने कप्तानों का ऐलान कर दिया था, लेकिन RCB ने भी अब अपने कप्तान का ऐलान कर दिया। जी हां, आईपीएल 2022 में सबसे चर्चित टीम रही है RCB, वो इसलिए क्योंकि सबसे देर से जो है कप्तान का नाम जो अनाउंस किया है वो RCB के टीम ने किया। जी हां, 12 मार्च जो तारीख तय थी RCB की तरफ से कप्तान के नाम के ऐलान के लिए और साथ ही साथ जर्सी रिवील के लिए भी। तो जिस तरीके से लगातार नामों पे, कई नामों पे कयास लगाए जा रहे थे, जिसमें दिनेश कार्तिक से लेकर मैक्सवेल से लेकर फिर विराट और then Faf du plessis, इन सभी खिलाड़ियों के नाम बतौर कप्तान के रूप में लगातार चर्चाओं में थी। लेकिन जब मोहर लगने की बात आई तब मोहर लगी Faf du plessis के नाम पर। जी हां, जिस तरीके से आ, कह सकते हैं कि RCB ने जिस तरीके से पूरा का पूरा एक माहौल था RCB को एक कप्तान को लेकर, उनके नाम का इंतजार को लेकर कि भाई आखिर कौन होगा जो आईपीएल 2022 में RCB के कप्तान के रूप में RCB की कमान को संभालेगा। क्या Virat Kohli होंगे, क्या faf du plessis होंगे, क्या दिनेश कार्तिक होंगे या फिर मैक्सवेल होंगे। तो आपको बता दें कि अब नाम तो कंफर्म हो चुका है कि RCB के कप्तान के तौर पे Faf du plessis ही होंगे। और आपको बता दें कि इसके बाद Virat Kohli ने बहुत ही प्यारा सा एक संदेश जो है आ, कप्तान आ, के नाम पर जो आ, नाम फैसला होता Faf du plessis के लिए, उनके लिए जो संदेश दिया उसमें उन्होंने कहा है कि हमें पूरा भरोसा है, यानी Virat Kohli को पूरा भरोसा है कि जो experience Faf du Plessis gain करके अपने पास रखे हुए हैं उसका वो भरपूर इस्तेमाल करेंगे और आईपीएल 2022 में RCB कहीं ना कहीं उनके कप्तानी में जो है वो ट्रॉफी के हकदार। आ, Virat Kohli ने ये आ, कहीं ना कहीं अपने बातों में जिक्र किया इस बात का कि Faf du plessis की कप्तानी में RCB अच्छा प्रदर्शन करके दिखाएगी और साथ ही साथ RCB के फैंस के लिए भी कहीं ना कहीं ये बहुत ही दिलचस्प आईपीएल 2022 का ये सीजन रहने वाला है। इसी के साथ आपको बता दें कि RCB 27 मार्च को अपना पहला मुकाबला, जी आईपीएल 2022 का जो आगाज है, RCB अपना पहला मुकाबला पंजाब किंग्स के साथ खेलकर शुरू करेगी और कहीं ना कहीं जीत के साथ अगर आगाज होता है RCB का तो कहीं ना कहीं कप्तान के तौर पे जो जिम्मेदारी Faf du plessis के कंधे पर दी गई है, कहीं ना कहीं फाफ भी चाहेंगे कि बखूबी अपने एक्सपीरियंस का, जी आपको बता दें कि जिस तरीके से सीएसके के साथ लगातार वो खेलते आए हैं और साथ ही साथ आ, अब तक सीएसके ने जितनी भी ट्रॉफी जीती है, 4 ट्रॉफियां सीएसके ने अपने नाम की और उस चारों सीजन में Faf du plessis जो है वो कहीं ना कहीं सीएसके के खेमे के साथ लगातार खेलते हुए आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं उस एक्सपीरियंस का भी फायदा जो है वो Faf du plessis जो है वो चाहेंगे कि RCB के खेमे को भी दे पाए, क्योंकि अब बतौर कप्तान RCB को लीड करने जा रहे हैं इस बार आईपीएल 2022 के सीजन में। और साथ ही साथ जर्सी को लेकर भी पूर्व कप्तान यानी Virat Kohli ने जिस तरीके से अपनी बातों को सामने रखा है कि जर्सी को लेकर भी बहुत ही प्यारा जो प्रिंट है RCB के जर्सी का वो निखर कर सामने आया है। और साथ ही साथ जो गोल्डन कलर से जो ना जो नंबर्स लिखे गए टी शर्ट के पीछे वो भी कहीं ना कहीं बहुत ही ज्यादा आकर्षित करते हैं। तो इस बीच आपको इस वीडियो में हम इसलिए Faf du plessis और विराट के बीच के, के जो वाक्य है उनके चर्चा की, क्योंकि दोनों के बीच जो बॉन्डिंग है, अब तक हमने एबीडी और विराट के बीच जो बॉन्डिंग देखी थी, कहीं ना कहीं वही बॉन्डिंग एक बार फिर हमें Faf du plessis और Virat Kohli के बीच भी देखने को मिल सकता है। जिस तरीके से Faf du plessis के स्वागत में Virat Kohli ने तारीफ की है Faf du plessis की, एक उम्मीद जताई है कि कप्तान के तौर पे Faf du plessis RCB के लिए बहुत ही आ, आ, कह सकते हैं कि एक सही फैसला लेने वाले कप्तान के रूप में निखर कर सामने आ सकते हैं। और कहीं ना कहीं अब जो जिम्मेदारी मिली है कप्तानी की Faf du plessis को, वो कहीं ना कहीं अब बहुत ही बड़ी जिम्मेदारी कंधे पे हुई, क्योंकि अब तक आईपीएल की ट्रॉफी की तलाश में RCB रही है। और जिस तरीके से फैन बेस है RCB का, जिस तरीके से जब तक कप्तान का नाम नहीं अनाउंस हुआ था, जब तक कप्तान के नाम को लेकर लगातार सिर्फ कयास लगाए जा रहे थे, तब तक फैंस की तरफ से पहली पसंद जो है वो कप्तान RCB के लंबे समय से Virat Kohli थे और उनके नाम को ही लेकर एक बार फिर उम्मीद जताई जा रही थी कि Virat Kohli RCB के कप्तान जो है उसकी जिम्मेदारी संभालेंगे। लेकिन अब जो है वो पूरा का पूरा जो सीन है, जो वाकया वो क्लियर हो चुका है। अब बतौर कप्तान RCB को IPL 2022 के सीजन में Faf du plessis जो है वो लीड करेंगे और फाफ के कप्तानी को लेकर Virat Kohli और पूरे के पूरे RCB फैंस जो है कहीं ना कहीं अस्वस्थ है, कहीं ना कहीं आ, आ, जो माइंड है वो मेकअप कर चुकी है कि RCB को एक बेहतर भविष्य के तरफ जो है Faf du plessis अपनी कप्तानी में ले जाएंगे। तो आपको क्या लगता है कि Faf du plessis को जिस तरीके से RCB ने IPL 2022 को देखते हुए जिस तरीके से ये बड़ी जिम्मेदारी दी है, वो Faf du plessis क्या RCB को खिताब तक ले जाएंगे? क्या RCB को पहला खिताब जिताने में Faf du plessis जो है वो टीम को एकजुट करके साथ लेके चल पाएंगे? आपको जो भी लगता है प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ वीडियो अगर अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और आईपीएल के साथ साथ स्पोर्ट्स की सभी अपडेट्स आपको फैक्ट के साथ देने का काम Sports Fact करता है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करें।